नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संचारी और दिल से स्वागत करती हूं आप सभी का मेरे YouTube channel EH cooking पर। आज मैं लेकर आई हूं पम्पकिन लीफ यानी कद्दू के पत्ते की बहुत ही टेम्पटिंग एंड टेस्टी एक रेसिपी, जिसको फटाफट बना के रेडी कर सकते हो और गर्मा गर्म राइस के साथ इसको एक बार खा के देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। तो सारे लीव्स को पहले हम अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे और पीछे जो एक मोटा थ्रेड जैसे रहता है उसको हमें निकाल देना है। बहुत ही सिंपल एंड क्विक मेड एक रेसिपी है, अगर पसंद आए तो घर में इसको एक बार डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा। अभी जो क्लीन किए हुए पत्ते हैं इसको हमें कट कर लेना है। तो तीन चार पत्ते मैं एक साथ लूँगी और उसके बाद इसको हम कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइनली आप इसको चॉप बिल्कुल भी नहीं करना है, आप इसको रफली चॉप कर लीजिए। ये बंगाल की एक ट्रेडिशनल रेसिपी है, ये मेरे घर के आंगन में ही हुआ था, ये जो पम्पकिन प्लांट है तो उसी से मैं इसको तोड़ के लाई हूँ। बहुत ही टेस्टी लगता है और मेरे घर में सबको ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। अभी जो पम्पकिन लीव्स है इसको मैं रफली कट कर चुकी हूँ। अभी हम क्या करेंगे, पैन गरम कर लेंगे और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। और एक बात मैं यहाँ पे बता दूँ, ये जो रेसिपी है ना, ट्राई कीजिए इसको सरसों के ऑयल में ही बनाने के लिए, उससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें हम डाल देंगे दो तीन लहसुन की कलियाँ, साथ में डाल देंगे आधा चम्मच के करीब कलौंजी यानी ब्लैक क्यूमिन सीड्स और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा वाइट क्यूमिन सीड्स यानी जीरा। अभी इसको थोड़ा सा हम चटकने देंगे और जब ये बहुत अच्छी तरीके से चटक जाए, जो कटी हुए पम्पकिन लीफ है उसको हम डाल देंगे पैन में। साथ में मैं यहाँ पे डाल चुकी हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग ग्रीन चिली। आप यहाँ पे सूखी हुई लाल मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हो। तो एक मिनट के लिए इसको हम अच्छे से भुनाई कर लेंगे और उसके बाद कटी हुए पम्पकिन लीफ को हम कढ़ाई में डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसको चला लेंगे। उससे क्या होगा, ये जो लीफ है ये नरम हो जाएगा, इससे पानी रिलीज़ हो जाएगा और ये बहुत जल्द सॉफ्ट हो जाएगा। तो एक से डेढ़ मिनट चलाने के बाद आप देखोगे कि ये जो पम्पकिन लीफ है ये बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। अभी हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सर ग्राइंडर में। बिल्कुल एक ट्रेडिशनल वेज रेसिपी है, इसको आप ट्राई कर सकते हो, खाने में यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है। अभी इसको हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक मिक्सर ग्राइंडर में और बिना पानी डाले एक पेस्ट हम यहाँ पे बना लेंगे। बिल्कुल भी पानी नहीं डालिए क्योंकि ये बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। अभी इसमें बिना पानी डाले इसको आप मिक्सर ग्राइंडर में बहुत अच्छी तरीके से इसको पेस्ट बना लीजिए। तो मैं यहाँ पे इसका पेस्ट बना रही हूँ, दिखा रही हूँ पेस्ट कितनी अच्छी तरीके से रेडी हो जाता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पेस्ट है बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। इसमें मैं एक बूंद पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं की हूँ। इसी तरीके से आपको ये जो रेसिपी है बनाना है। बहुत ही कमाल की रेसिपी बन के रेडी होगी दोस्तों, आप एक बार पॉजिटिवली इसको ट्राई कीजिएगा। अभी हम चलेंगे फाइनल स्टेप में। यहाँ पे पेस्ट बन के बिल्कुल रेडी है। अभी हम इसको थोड़ा सा फिर से ऑयल में फ्राई कर लेंगे। मैक्सिमम आठ से नौ मिनट में ये जो रेसिपी है बन के आपका बिल्कुल रेडी हो जाएगा। फिर से उसी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए ये जो पेस्ट है इसको हम डाल देंगे और इसको हम तब तक भूनेंगे जब तक ना ये खुद ही पैन को छोड़ना शुरू करे। और भूनते रहेंगे और अब देखेंगे कि इसका जो कलर है डार्क ग्रीन से ये थोड़ा सा ब्लैक होना शुरू कर देगा। जब ये ब्लैक ब्लैक कलर आ जाएगा और ये बिल्कुल पैन को छोड़ देगा, आप समझ लीजिएगा कि ये जो पेस्ट है बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है, खाने लायक हो चुका है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, साथ में डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और डाल दूँगी थोड़ा सा चीनी टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। चीनी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप कुकिंग के टाइम चीनी प्रेफर नहीं करते हो तो बिल्कुल स्किप कर सकते हो। एक मिनट हाई फ्लेम में हम इसका भुनाई करेंगे तो ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है और कुछ टाइम के लिए हम इसको भून लेते हैं। बहुत ही सिंपल एक रेसिपी लेकर आई हूँ दोस्तों, अगर पसंद आए तो इसको एक बार घर में ट्राई कीजिए और कमेंट में लिखिए अपना feedback. Thank you very much. ऐसे क्विक मेड रेसिपीज़ देखने के लिए ये कुकिंग चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. Recipe पसंद आने पर please do subscribe. Take care, bye bye, stay safe, stay healthy. बन के बिल्कुल रेडी है, गर्मा गर्म राइस के साथ इसको कीजिए एंजॉय और शेयर कीजिए अपना feedback. Thank you very much.